Hello friends, welcome to my channel Learn Me. मैं हूं आपके साथ Bhavesh variya और आज का सब्जेक्ट है हमारा basic of I T system, introduction to I T system. और हमारा चल रहा था प्रैक्टिकल नंबर वन। तो फ्रेंड्स, प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने क्या सीखा था कि ब्राउज़र फीचर्स के बेसिक ओवरव्यू हम लोगों ने देखा था यहाँ पर, और कौन से कौन से ब्राउज़र, क्रोम ब्राउज़र के बेसिक फीचर्स और उसकी सिक्योरिटी जो टर्म्स होते हैं। और क्रोम ब्राउज़र के बाद हम लोगों ने सीखा था मोज़िला फायरफॉक्स। तो मोज़िला फायरफॉक्स में जो भी फीचर्स है और उसके ओवरव्यू है, उसमें कौन सी कौन सी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वो सारे जो हमने प्रीवियस लेक्चर में फ्रेंड्स देखा था। तो आज हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आज हम सीखेंगे कि search engine जो होते हैं वो कैसे वर्क करते हैं, और दूसरी बात search engine यूज़ करते वक्त कैसे यूज़ करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबको ही पता होगा कि search engine जो है वो कैसे यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ पर search engine यूज़ किया हुआ है। मतलब आज हम लोग वो सीखेंगे कि प्रोफेशनली जो search engine होते हैं वो यूज़ करने का कैसा तरीका होना चाहिए कि जब हम उसको बेस्ट रिजल्ट उसमें पा सके, सबसे अच्छा रिजल्ट उसमें पा सके search engine सर्च करते वक्त, यूज़ करते वक्त फ्रेंड्स। तो आज का हमारा टॉपिक है search engine, how to search on any search engine. तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमारी चैनल लर्न विथ मी, और मैं हूं आपके साथ Bhavesh variya. तो फ्रेंड्स, कोई भी search engine जो होते हैं उसके मेन तीन कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट वेब क्राउलर, दूसरा जो है वो है डेटाबेस, और तीसरा है यहाँ पर सर्च इंटरफेस। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे यहाँ पर search engine जो है आपने देखा होगा, यूज़ किया होगा। सपोज एग्जांपल गूगल है, या फिर यहाँ पर याहू search engine है, या फिर यहाँ पर बिंग search engine है। बहुत सारे एग्जांपल search engine जो है आपके पास अवेलेबल है और बहुत सारा आपने यूज़ भी किया होगा। आज हम थोड़ा सा उसमें नया कुछ सीखेंगे आज। तो search engine जो होते हैं वो मेन तीन कंपोनेंट पे वर्क करते हैं, वेब क्रॉलर, डेटाबेस और सर्च इंटरफेस फ्रेंड्स। तो वेब क्रॉलर जो होते हैं उसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर? तो वेब क्रॉलर का मतलब हुआ इस जो इंटरनेट का पूरा स्पाइडर है, पूरा जो बोट होता है, मतलब पूरा जो कनेक्शन होता है उसको हम वेब क्रॉलर बोलते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पर डेटाबेस, तो डेटाबेस आपने सुना ही होगा। तो डेटाबेस का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? डेटाबेस तो all the information on the web is store in the one place, it is known as the database. जो एक सोर्स होता है, कोई एक बड़ा सा प्लेस होता है, वहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन जो होती है, सर्वर का सारा जो यहाँ पर होता है वो यहाँ पर सेव होता है, यहाँ पर स्टोर किया जाता है। इस प्लेस को हम बोलते हैं डेटाबेस। तो फ्रेंड्स, वेब क्राउलर का मतलब होता है कोई एक पूरा स्पाइडर, कोई एक पूरा बोट जो कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है वो कनेक्टेड रखता है, उसको हम बोलते हैं वेब क्राउलर। डेटाबेस किसको बोलते हैं कि ये जो सारी इंफॉर्मेशन है कोई एक जगह पर स्टोर होती है, कोई एक डेटाबेस पे स्टोर होती है, उसको हम बोलते हैं डेटाबेस। डेटाबेस जो होते हैं वो डेटा सेंटर में रखा जाता है और सारे जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, कोई भी search engine है, कोई भी सोशल मीडिया वेबसाइट है, या फिर कोई बहुत बड़ा नेटवर्किंग है, suppose example I R C T C, तो उसकी एक पर्सनल डेटाबेस के लिए एक डेटा सेंटर होता है और सारा जो डेटा होते हैं वो वहाँ पर स्टोर करते हैं। तो वो हमारा हो गया डेटाबेस। तो सर्च इंटरफेस का मतलब यहाँ पर क्या हुआ फ्रेंड्स कि ये वेब क्राउलर और डेटाबेस में जो भी इंफॉर्मेशन है वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट करते हैं। मतलब डेटाबेस जो है वो डेटा सेंटर में सेव है, लेकिन यहाँ पर कोई भी यूज़र कोई वर्ड्स सर्च करते हैं तो वो सर्च डेटाबेस से कनेक्ट करने का जो काम होता है वो सर्च इंटरफेस करते हैं फ्रेंड्स। यानी कोई यूज़र और डेटाबेस को कनेक्ट करने का जो वर्क है वो वर्क है सर्च इंटरफेस का। मतलब डेटाबेस में डेटा ऑलरेडी है अवेलेबल, वेब क्राउलर में बहुत सारा कनेक्शन अवेलेबल है, पूरा स्पाइडरिंग जैसा है, लेकिन सर्च इंटरफेस क्या करता है, जो यूज़र होते हैं जिसको कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन चाहिए, जिसको कोई पर्टिकुलर वर्ड सर्च करना है, वो वर्ड्स और डेटाबेस में उससे मैच होता है जो भी रिजल्ट, उसको कनेक्टेड करते हैं एक सर्च इंटरफेस। तो कोई भी इंजन, search engine जो है ये तीन डेटाबेस मतलब ये तीन कंपोनेंट पे वर्क करता है फ्रेंड्स। यहाँ पर वेब क्राउलर, डेटाबेस और सर्च इंटरफेस। तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं कि ये जो होते हैं search engine, तो कैसे हम लोग यूज़ करना चाहिए, उसका प्रोफेशनल वे क्या है कि जो हम उसका बेटर रिजल्ट पा सके कोई भी search engine यूज़ करते हैं। यानी कि आपने किया ही है, बहुत सारे इंजन अलग अलग यहाँ पर इंजन आप लोगों ने यूज़ किया है, लेकिन ऐसा कौन सा तरीका होना चाहिए कि हम उसमें से बेटर रिजल्ट पा सके, उस प्रोफेशनल वे में हम उसको यूज़ कर पा सके। तो आज का हमारा मेन टॉपिक है how to use search engine और उसका प्रोफेशनल वे क्या है search engine यूज करने के for the getting a better search result in the search engine. Friends, तो आप लोगों को पता है कि टुडे इस दुनिया में बहुत सारे मतलब number of billion website are available on the website और इंटरनेट। तो ये सारी जो इंफॉर्मेशन है उसमें से कोई भी कोई एक इंफॉर्मेशन या फिर कोई एक वर्ड या फिर कोई एक इमेज, कोई एक वीडियो आपको search engine से चाहिए, तो वो कैसे आप ले पा सकते हैं और कैसे उसका रिजल्ट लेने का बेटर वे होना चाहिए कोई भी search engine यूज़ करने का फ्रेंड्स। तो आज का हमारा टॉपिक है how to search the way, कैसे search engine को यूज़ करना चाहिए for the better result on the search engine friends. तो स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता ही है कि बहुत सारे different different search engine are available in this market today. तो गूगल है, याहू है, बिंग है, उसके अलावा भी बहुत सारे हैं। तो आ, हम देखेंगे आज कि search engine क्या होना चाहिए। तो सपोज एग्जांपल मैं कोई यहाँ पर एक एग्जांपल ले लूँगा और इस एग्जांपल के जरिए सारी जो सर्च करने का जो तरीका है, सर्च करने की जो मेथड है, वो प्रोफेशनल मेथड में आपको दिखाऊंगा, जिससे क्या होता है बेटर रिजल्ट आपको मिलेगा। शायद आपको ऑलरेडी पता हो या आपने ऑलरेडी यूज़ किया उसको किया होगा शायद। तो स्टार्ट करते हैं। सपोज एग्जांपल मैं कोई यहाँ पर एग्जांपल ले लेता हूँ कि मेरे को यहाँ पर सर्च करना है कोई रेसिपी फ्रेंड्स, यहाँ पर सर्च करना है रेसिपी, तो कौन से कौन से तरीके होने चाहिए जो बेटर रिजल्ट पा सके फ्रेंड्स। तो रेसिपी का मैं आपको बताऊँ यहाँ पर, तो ये सबसे पहला जो search engine हमारे पास अवेलेबल है, जो मोस्ट यूजेबल, सबसे ज़्यादा यूज होता है यहाँ पर गूगल search engine फ्रेंड्स। तो कोई भी वर्ड्स आप सर्च करते हैं तो आपको पता है कि जो भी वर्ड्स सर्च करते हैं उसके बाद में जो नेक्स्ट वर्ड आता है वो नेक्स्ट सजेशन जो गूगल search engine है वो देता है। तो ये जो तरीका है आप यूज़ कर पा सकते हैं। सपोज एग्जांपल आप कोई भी रेसिपी यहाँ पर सर्च करना चाहते हैं तो आपने रेसिपी ऐसा टाइपिंग करके रखा है, आप देख पा रहे हैं, तो उसके लिए नेक्स्ट वर्ड जो है वो आपको सजेस्ट करता है कोई भी ये search engine. तो रेसिपी, तो आपने कौन सी रेसिपी चाहिए, कौन सी लैंग्वेज में चाहिए, या फिर कोई स्पेसिफिक रेसिपी चाहिए, या फिर कोई स्पेसिफिक कंट्री की रेसिपी चाहिए, वो सारी जो उसके नेक्स्ट वर्ड सजेशन होते हैं वो आप यहाँ पर search engine में देख पा रहे हैं। तो ये सबसे पहले ट्रिक जो आप देख रहे हैं रेसिपी वाली फ्रेंड्स। और यहाँ पर आ, मैं आपको बता दूं कि आपको पता ही होगा, शायद सबको पता होगा कि आ, सर्च सजेशन जो है अभी हम लोगों ने देखा। तो जब भी आप सर्च करते हैं तो आप एड्रेस बार में, अगर आप क्रोम ब्राउजर यूज कर रहे हैं तो एड्रेस बार में आप सर्च करते हैं तो आपको सिंपल तरीके से डायरेक्टली अपने गूगल search engine जो डिफॉल्ट में रखा होगा तो आप सर्च बार में directly Google search engine use कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको वहां पर सर्च सजेशन मिलेगा, नेक्स्ट वर्ड सजेशन मिलेगा यहाँ पर फ्रेंड्स।
अगर आ, मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि आपने कोई भी एक सर्च कोई वर्ड सर्च किया, सपोज एग्जांपल कोई भी रेसिपी सर्च की जो आपको search engine में नहीं मिल पा रही है, you can don't find any words in from the search engine, तो फिर क्या होगा, आपने कोई वर्ड सर्च किया और उसका कोई रिजल्ट नहीं आया, तो search engine जो है वो आपको उससे सेम रिलेटेड अल्टरनेटिव कोई वर्ड्स है या फिर उससे अल्टरनेटिव कोई सर्च है, तो वो search engine आपको यहाँ पर सजेस्ट करेगा कि आप उसके सेम यहाँ पर और बहुत सारे रिजल्ट उसमें पा सकते हैं, लेकिन आपने जो वर्ड्स सजेस्ट किया है, सर्च किया है, वो यहाँ पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। तो ऐसा कोई search engine जो है उसमें सजेशन आपको यहाँ पर मिलेगा फ्रेंड्स, सर्च सजेशन। अगर आपने जो सर्च किया है उसके बारे में कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा तो फ्रेंड्स, ओके। तो नेक्स्ट यहाँ पर और एक ट्रिक अवेलेबल है फ्रेंड्स, रिफाइनिंग your search. मतलब उसका क्या मतलब होता है मैं अभी आपको बताता हूँ कि ऐसे कोई भी आप सर्च यहाँ पर करते हैं तो रेसिपी सर्च किया तो अलग अलग टाइप में आपको यहाँ पर रिजल्ट मिलेगा। आप देख पा रहे हैं सबसे पहले तो यहाँ पर वीडियोस में उसका रिजल्ट मिल रहा है, उसके बाद नीचे यहाँ पर टॉप स्टोरी में उसका रिजल्ट मिल रहा है, उसके नीचे थोड़ा सा आपको इमेज में रिजल्ट मिलेगा और उसके नीचे कोई उसकी रेसिपी की वेबसाइट भी आपको मिलेगी। मतलब अलग अलग तरीके से वो आपको यहाँ पर रिजल्ट प्रोवाइड करता है, और वीडियोस में रिजल्ट प्रोवाइड करता है, इमेज में रिजल्ट प्रोवाइड करता है। लेकिन आपने तो यहाँ पर ऑल सर्च ही किया है, फिर भी वो यहाँ पर सारे सारे अलग अलग टाइप में रिजल्ट जो है आपको प्रोवाइड करता है फ्रेंड्स। उसके बाद हम लोग यहाँ पर सीखेंगे कि रिफाइनिंग your search क्या है, तो कैसे आप रिफाइनिंग कर सकते हैं। सपोज एग्जांपल आपको रेसिपी तो चाहिए लेकिन कोई स्पेसिफिक रेसिपी चाहिए। सपोज एग्जांपल मेरे को कोई चॉकलेट की रेसिपी चाहिए तो मैं क्या करता हूँ कि चॉकलेट के आगे जो है वो हाइफन यूज करता हूँ। आप देख पा रहे हैं स्मॉल डैश जो होते हैं हाइफन, तो वो यूज करता हूँ। तो क्या है, ऐसे जब हम हाइफन यूज करते हैं तो search engine जो होते हैं वो हाइफन को स्पेसिफिक वर्ड से यहाँ पर लेके सिर्फ चॉकलेट के बारे में जितने भी यहाँ पर search engine search engine में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो आपको देगा। सपोज एग्जांपल आप देख पा रहे हैं इसे, तो यहाँ पर चॉकलेट की रेसिपी ही मेरे को चाहिए, तो मैंने क्या किया यहाँ पर चॉकलेट के आगे थोड़ा सा स्मॉल डैश रख दिया, मतलब हाइफन रख दिया। तो उसका मतलब हो रहा है यहाँ पर कि चॉकलेट के बारे में ही सारी वीडियोस या फिर फोटोज या फिर कोई वेबसाइट का रिजल्ट यहाँ पर आपको मिलेगा। तो इसे हाइफन भी आप यूज कर सकते हैं। और अलावा आप यहाँ पर डबल इन्वर्टर कॉमा भी कर सकते हैं। सपोज एग्जांपल कोई रेसिपी का स्पेसिफिक शुगर के साथ कोई रेसिपी चाहिए या फिर शुगर के बिना कोई रेसिपी चाहिए, तो आप इसे डबल इन्वर्टर कॉमा में यूज कर सकते हैं। जैसे क्या होगा कि वो जो वर्ड्स होते हैं वो वर्ड्स डबल इन्वर्टर कॉमा या फिर हाइफन वाले जो वर्ड्स होते हैं उसमें search engine उस वर्ड्स को बहुत इम्पोर्टेंटली लेते हैं और वो वर्ड्स के अकॉर्डिंग टू ही सारा रिजल्ट जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करती है फ्रेंड्स। तो आप उसमें हाइफन और डबल इन्वर्टर कॉमा यहाँ पर दे सकते हैं। ऐसे डबल इन्वर्टर कॉमा में भी आप कोई भी वर्ड्स को सर्च करते हैं तो उसमें इम्पोर्टेंट दे सकते हैं फ्रेंड्स। और एक यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि ये डबल कोटेशन, कोई भी आप डबल कोटेशन में यहाँ पर मतलब डबल इन्वर्टर कॉमा में आप जब भी सर्च करते हैं तो वो वर्ड्स जो होता है वो इम्पोर्टेंट हो जाता है कोई भी search engine के लिए। ओके फ्रेंड्स, अगर आ, कोई भी सर्च होते हैं मेरे को अलग अलग फॉर्मेट में अलग अलग एक्सटेंशन के साथ सर्च चाहिए। सपोज एग्जांपल मेरे को कोई इमेज में सिर्फ इमेज सर्च चाहिए या फिर कोई वीडियो सर्च चाहिए या फिर कोई न्यूज़ यहाँ पर चाहिए, तो भी आपको यहाँ पर गूगल जो है वो प्रोवाइड करता है। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर मैंने शुगर यहाँ पर सर्च किया है रेसिपी शुगर कुकीज़, तो आप देख पा रहे हैं कि उसमें इमेज रिजल्ट भी मेरे को मिलेगा या फिर वीडियोस भी मिलेगा, न्यूज़ मिलेगा और बहुत सारे यहाँ पर टाइप्स के साथ सर्च फिल्टरिंग कर सकते हैं हम कि जो भी रिजल्ट है उसमें सिर्फ इमेज रिजल्ट मेरे को चाहिए या फिर सिर्फ यहाँ पर वीडियो रिजल्ट चाहिए या फिर कोई कंटेंट न्यूज़ जो है वो चाहिए, तो ऐसे आप उसको फिल्टरिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये अलग अलग टाइप में भी हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जो गूगल search engine फ्रेंड्स। अलग अलग साइज में, कलर में और इमेज टाइप में हम उसको रिफाइनिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये आ, कैसे करेंगे देखेंगे। सपोज एग्जांपल ये जो सारे इमेजेस है इसमें कोई पर्टिकुलर एक ही इमेज का रिजल्ट मेरे को चाहिए। ये सारी जो शुगर कुकीज़ की चॉकलेट की रेसिपी यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हैं, तो ये शुगर कुकीज़ की रेसिपी अलग अलग कलर में अवेलेबल है इमेज में। अगर मेरे को ऐसा कोई सर्च रिफाइन करना है, फिल्टर करना है यहाँ पर कि सिर्फ मेरे को पिंक कलर की ही सारी रेसिपी चाहिए यहाँ पर, तो वो कैसे कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक टूल जो ऑप्शन है वो अवेलेबल है, टूल ऑप्शन। तो इमेज में कलर रिफाइनिंग करने के लिए, इमेज में कलर फिल्टरिंग करने के लिए सेटिंग के साइड में जो टूल ऑप्शन अवेलेबल है वहां से हम सारी इमेज का कलर जो होते हैं फिल्टर कर सकते हैं। सपोज सारी जो इमेज है वो मेरे को पिंक कलर में चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, टूल में से यहाँ से जब टूल में क्लिक करते हैं तो यहाँ और भी ऑप्शन आपको अवेलेबल यहाँ पर होगा, जबकि आप उसको फिल्टरिंग कर सकते हैं। सपोज मैंने यहाँ पर पिंक कलर सेट किया हुआ है, शायद आपको ये पता हो या ना हो, तो मैंने पिंक कलर सेट किया है तो सारी जो इमेज है वो पिंक में यहाँ पर फिल्टर होगी, रिफाइन होगी।
ये भी बहुत ही अच्छी ट्रिक है, अच्छा तरीका है कोई सर्च करने का कि आपको सिर्फ कोई एक ही कलर में सारे रिजल्ट चाहिए या फिर कोई एक साइज में चाहिए तो आप उसमें साइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको कोई एक टाइप का चाहिए तो उसमें कोई टाइप या फिर टाइम यूज़ कर सकते हैं कि मेरे को यहाँ पर लेटेस्ट जो पिंक कलर का शुगर कुकीज़ की जो रेसिपी है वो यहाँ पर चाहिए या फिर उसकी फिगर चाहिए तो वो यहाँ पर आपको मिलेगा फ्रेंड्स। तो ये जो टूल ऑप्शन है वो भी आपको बहुत अच्छा फिल्टरिंग प्रोवाइड करता है यहाँ पर गूगल search engine में फ्रेंड्स, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पर मैप ऑप्शन अवेलेबल है तो आप मैप पे क्लिक करते हैं तो जो भी रेस्टोरेंट है या फिर यहाँ पर जो भी एंटरप्राइज है जो आपको ये प्रोवाइड करता है, ये शुगर कुकीज़ या कोई रेसिपी प्रोवाइड करता है, उसके रिजल्ट के बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो आप उस टूल को या फिर अलग अलग टाइप को उसके साथ रिफाइन कर सकते हैं, उसको फिल्टर कर सकते हैं कि मेरे को सिर्फ वीडियो चाहिए या फिर कोई मैप चाहिए या फिर डायरेक्टली कोई इमेज चाहिए जो स्पेसिफिक कलर के साथ हो या फिर कोई स्पेसिफिक टाइम के साथ हो कि लास्ट वन मंथ में जितनी भी रेसिपी यहाँ पर अपलोड हुई है वो मेरे को चाहिए, सिर्फ यही कलर वाली रेसिपी मेरे को चाहिए। तो ये सारे जो फिल्टरिंग होते हैं फ्रेंड्स, ये सारे फिल्टरिंग आप लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये जो बात हम कर रहे थे वो गूगल search engine जो अवेलेबल है वो कैसे हम लोग यूज़ करें उसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे थे। और एक बात मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट भी बहुत सारे जो search engine होते हैं वो यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो गूगल भी यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट यूज़ करता है। अगर आपने कोई रेसिपी या कुछ भी सर्च किया होगा तो आपने देखा होगा कि फर्स्ट में जो भी रिजल्ट होते हैं वो मोस्ट ऑफ गूगल एडवर्टाइजमेंट में प्रोवाइड करते हैं, जो कि पेमेंट सर्विस होती है, जो रिजल्ट यहाँ पर मिलता है उसके साथ गूगल के डील होती है, पेमेंट डील। तो ये एडवर्टाइजमेंट भी यहाँ पर आपको मिलेगा शायद गूगल search engine में फ्रेंड्स। तो आज हम यहाँ पर इतनी बातें की जो थी how to search your web on Google search engine and इसके लिए अच्छा तरीका जो बेटर रिजल्ट पा सके यहाँ पर गूगल search engine में फ्रेंड्स। तो ऐसे अलग अलग टाइप के फिल्टरिंग जो होते हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ जो स्टूडेंट होते हैं इसमें uh, उसको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो ऑलरेडी होती है, क्योंकि मोस्ट ऑफ ये जो मार्केट में सारे जो uh, यहाँ पर इंजन अवेलेबल है और यूज़ किया है मोस्ट ऑफ स्टूडेंट को। तो क्या है ये आपको किसी को पता नहीं है तो ये आपको टिप्स और ट्रिक्स मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम में। Thank you very much. और uh, ये चैनल हमारी थी लर्न विथ मी और यहाँ पर मैं था Bhavesh Variya. Thank you for watching.